कि स्वागत है सभी का कि ये क्लास एक पर्यावरण की अंतिम क्लास भी आप कह सकते हैं महिराथन के रूप में दी जा रही है आपको इस चैनल के माध्यम से वन लाइनर टाइप का है ठीक है ये बहुत इंपोर्टेट प्रश्ण है जो इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वालने हैं अगर आपने ईवियस यानि पर्यावरण अध्यान यूपिटेट के लिए नहीं देखा है तो इस वीडियो को जरू देखिएगा ठीक है और बह सकते हैं प्रश्ण के पहला प्रस्ण आप देख रहा है डब्लू ६्लू एफ से आसे हैं देखे या डब्लू यफ वह डबलू रबलू-वाला नहीं है पहले डूसरा वाला है ये वाल्ड द लाइफ फन्ड ऐसे कहते हैं ठीक है इसका जो मुख्याले है ौग्लेंड में ह पूछा जासकता है अगला देखते हैं जल्दी यल्दी हम करेंगे प्रिष्ण को ठीक है कि चरिश्का राष्टी उद्यान कहां है यह राजिस्थान में काफी ज्यादा पूछा गया है उसके बाद आगे देखते हैं अगर आप नोट करना भी चाहें तो नोट भी कर सकते हैं यानि कि यह वीडियो से जो आपको प्रस्ट मिलेंगे आप इसे नोट भी कर सकते हैं अगला देखते हैं पोध्य को वायू मंडल का सुध्धी कारक कहा जाता है क्योंकि स्वसंक्रिया वास्पोर्जन की या प्रकास अंसलेशन की क्रिया इसके दारा होती है इसलिए वायू कर गाटी उत्राकंड को कहा जाता है अगला प्रशन अब टेंसर ना लें इसमें सारे आपको प्रस्ट मिलेंगे जो विपेन्द रॉत्ण के आप सूँच सकने हैं जो सारे प्रशन आपको मिलने वाले हैं तो ध्यानपूर्वक सुनते रहिए अगर नोट भी नहींगे आप पारित हुआ 1972 में वन जीव सुरच्छा दिनियम इसके बाद आगे देखते हैं भारती गेंडा के नेशनल पार्क कौन सा है काची रंगा आशाम काफी इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट है गेंडा के लिए प्रसिद्ध नेशनल पार्क कौन सा है काजी रंगा आशाम में है ठीक है रेड डाटाबुक संबन्धित है, रेड डाटाबुक , विलूप्त, यानि की ऐसी प्रजातियां जीवजन्तु गशन, उसके बाद देखते हैं, में 16 घास इस्थल आपाये जाता है वहारत के पश्च्वी घाट में पाये जाता है ठीक है ङास इस्थल अगर देखते हैं भारत में पेलिकन पच्ची कहां प्रजिनन करते हैं यह बहुत सारे प्रस्थनाप नए तरीके के देख रहोंगे जो important है इसलिए ये question note किये गये हैं जो आपके लिए बहुत important है ठीक है भारत में पेलिकन पच्ची कहा प्रजिनन करते हैं इनका जो प्रजिनन स्थल है को कारे बैलूर नेलपट पुन्त नुकुलम ठीक है ये पेलिकन पच्ची होते हैं भ्रमण के दोरान आते हैं वो प्रजिनन करते हैं ठीक है अगला प्रश्ण जो है बहुत important है वर्ड लाइफ इंस्टूट आफ इंडिया कहां पर है ठीक है वर्ड वाइड लाइफ वर्ड नहीं वाइड लाइफ इंस्टूट आफ इंडिया देहरादून उत्त्राकंड में किस वर्ण की उपस्तित के कारण अगोधे रहे होते हैं ठीक है किस वर्ण क्लोरोफिल ठीक है काफी चडचित प्रश्ण है यह प्रश्ण नंबर 12 पर्या वराण 108 द्नियम कब बनाया गया उनीजसोचीयासी में इसका तत्कालिक कारण 1984 में भोपैल तराश्धी ठीक है तेरवा प्रश्ण दूद्वा राष्टी उद्ध्यान तर प्रदेश के किस जिले में है लखीम पूर्खीरी ठीक है बहुत इंपोर्टेंट है अगर उत्तर प्रदेश से कोई प्रश्ण अगर पूछा जा सकता है तो यह बहुत इंपोर्टेंट प्रश्ण है ठीक है एक मात अगला प्रश्चन मांट्रियाल प्रोटोकाल संबंदित है किस राष्ट में हुई जापान में हुई ठीक है विश्व पर्यावरण दिवस पांजून इस अधनियम को चाता विधान कहा जाता है ठीक है चाता विधान तो पर्यावरण सरण अधनियम को चाता विधान कहा जाता है ठीक है 1986 में जिसे लागो किया था किया गया था यह अधनियम आया था ठीक है प सभीद देशुद्वरा मना गया है जोग विशुवाने की दिवस 21 मार्च विशु पर्यावरान दिवस 2 जुन और की दिवस 21 मार्च फ़िक उसके बार देखिए अगबार में कौन सा विशहला तत्तत्त होता है प्रेट होता है जो अगबार में चेत्रफल की द्रश्टी से सरवाधिकपन की स्वराज्ज में है तो वहां मद्ध्य प्रदेश में है अगर हम प्रसत की बात करते हैं तो और उनाचल प्रदेश ठीक है भारत में प्रश्ण नंबर 24 विएना कनवर्शन कनवर्शेशन इसके सरणरच्ण है तो संपन्न किया गया देखिए मांट्रियाल ठीक है और विएना ये दोनों ओजोन परस से संबंदित हैं ठीक है मांट्रियाल प्रोटोकाल और विएना कनवर्शेशन ये ओजोन परस से संबंदित हैं ठीक है इसको ध्यान में रखिएगा रक्त कैंसर किस उद्योग रसायन से होता है देखिए ब्लड कैंसर जो होता है वो बेंजीन उद्योग के रसायन है उसके द्वारा होता है वातावरान में सरवादिक पुर्दूसक कौन सी गैस है ठीक है राष्टी पच्छी दिवस 12 नमबर भारत का बर्ड में डाक्टर सलीम अली को कहा जाता है और सलीम अली राष्टी उद्ध्यान कहां पर है या जम्मू कस्मीर में है जैएन से इस नमबर देखते हैं कोटोपैक्सी जुआलम की कहां जाती फै1 पर कटोपैक्सी कोält आप इस तरह देख सेते हैं एक़शती सबसे बड़ा पच्छी उत्यान कहां है भरत पुरा जोड़ा सबसे बड़ा पच्छी उत्यान कहां है पच्छी उत्यान को कहा जाता है और इथी लोट जी थी पच्छी उत्यान को कहा जाता है सेरी कल्चर संबंदित है रेसम उद्योक से भारत के सबसे प्राचीन परवस्त्रेणी कौन सी सबसे प्राचीन परवस्त्रेणी में से अरावली की परवस्त्रेणी जो है भारत में सबसे प्राचीन परवस्त्रेणी कहा जाता है ठीक है नातुला दर्रा किस राज से संबंदित है नातुला दर्रा यह सिक्किम राज है ठीक है सिक्किम राज अगला प्रश्ण जम्मू से स्री नगर का मार्ग किस दर्रे से होकर जाता है ठीक है बनिहाल दर्रा जो है जम्मू से स्री नगर के मार्ग से होकर जाता है ठीक है मार्ग इसी से होकर जाता है जो गर जम्मू से स्री नगर जाना है तो बनिहाल दर्रा से होकर ही आप जाएंगे 49 प्रस्द देखते हैं कौनसा अभ्यारण जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है ठीक जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है पेरियार अभ्यारण ठीक कहाँ पे केरल में मैंने अभी बताया ठीक है पेरियार ब्यारन केरल में जंगली हातियों के लिए प्रसिद्ध है चलिसमा देखते हैं दुमें से आखों में जलन पैदा करने वाला रसायन कौन सा है तो वह कौन सा है नाइट्रिक आकसाइड ठीक है नाइट्रिक आकसाइड से आपकी आखों में नाइट्रस अकसाइड ठीक है बैल इसमाँ देखते हैं इंडियन इंस्ट्यूट आफ फॉरेस्ट मैनेजमेंट कहा है भोपाल मद्य परदेश में है इंस्ट्यूट आफ फॉरेस्ट मैनेजमेंट यह याद रखीगा काफी ट्रिंडिंग वाले कोश्चन है यह इससे पहले मैंने जो बताया था उनसा बताया था जो देहरादून में था वाइल्ड लाइफ इंस्ट्यूट आफ इंडिया ठीक है और यह है इंडियन इंस्ट्यूट आफ फॉरेस्ट मैनेजमेंट भूपाल में विश्व पर्यावर्ड दिवस 27 सितंबर को 16 सितंबर को ओ जोन सरच्छन विश्व टायगर दिवस 29 जुलाई यह प्रमुख दिवस हैं जो काफी इंपोर्टेंट है अगला प्रश्ण जो है 45 नंबर का वो यह है जल प्रदूसर निवारण और नियंत्रन अभी अधिनियम कब हुआ कब लाग हुआ यह फिक परित हुआ यह 1974 में ठीक है कब आया है ठीक है जल प्रदूसर निवारण नियंत्र अधिनियम 1974 में ठीक है अगला जो प्रश्ण है भारत में सबसे कम वन किस राज में है तो हर्याडा में है ठीक है भारत में राष्टी वन नेति कब शुरू केगी पहली राष्टी वन नेति 1952 में 48 नंबर विस वन जीव कोस द्वारा प्रती के रूप में किस पक्स को लिया गया है ठीक है पांडा ठीक है चाइना में काफी ज़्यादा पाए जाता है पांडा को लिया गया है ठीक है 49 नंबर परिस्थित की विज्ञान के इंदर कहा है ठीक है बारत का परिस्थित की विज्ञान के इंदर कहा है बैंगलूर में ठीक है इंडियन इंस्ट्यूट आफ फॉरेस्ट मेनेजमेंट भोका भुपाल वाइल्ड लाइफ इंस्ट्यूट आफ इंडिया देहराधून में परिस्थित की विज्ञान के इंद बैंगलोड में इसके बाद अगला प्रश्ण 50 नंबर का देखते हैं भारती वन सर्वैच्ण विभाग की स्थाफना कब हुई तो 1981 में की गई ठीक है अगला प्रश्ण क्या हो नंबर का जल्दी जल्दी हम सारे कोश्चनों को देखेंगे यानि कि जल्दी जल्दी कहने का मतलब जल्दी जल जीज में मिलेंगे ठीक है तुध्यान से सुनते रही है एक बार देख लेंगे आपके दिमाग में असनी से इट हो सकता है भूमिगत जल्द को दूसित करने वाला आजेविक प्रदूसक बहुत इंपॉर्टेट प्रस्न है और सेनिक इसे संखिया भी कहते है ठीक है भूमिगत जल को पुर्दूसित करने वाला अजेविक पुर्दूसर आरसेने का अगला बावन नमबर का विश्व मरुस्थली करण रोक थाम दिवस कब होता है 17 जुलाई को पर नमबर कौन सा वायू पुर्दूसर का एक जेव सूचक है इसमें जातर प्रषन आपको बहुत इंपॉर्टर मिलेंगो आपके पेपर में आये हुए भी है जो आप अगर स्वीज देखें प्रिवियस यह के उसमें से कोश्चन आये हुए भी है जो वन नमबर देखते हैं किसे वैस्विक विरासत का वन माना जाता है सुन्दरवन कहां पे हैं यह पश्चि मंगाल ठीक है और आपके बांगलादेश में भी पड़ते हैं पच्छपन नमबर भारत में वन महस्व दिवस कब मनाया जाता है एक जुलाई को नमबर भारत में कौन सा वरच सरवाधिक पार जाता है । इसे व्यस्विक विरास्द में मिलता है जली सुन्दरवन कहा जाता है एक प्रसंजी knit नावे की यह तिक है अठावन नमबर वन जीव रच्छा के छेत्र में उलेखनी योगदान के लिए भारस सरकार द्वारा इस्थापित पुरुसकार यानि भारस सरकार द्वारा दिये जाना वाला पुरुसकार कौन सा है अगला प्रश्ण जो है 59 की बात करें पृत्वी की सतह से सबसे दूर वातावरान की पृत को क्या कहते हैं बाय मंडल पृत्वी की सतह से सबसे दूर नजदीक कौन सा मंडल है चोब मंडल जहां पर जातर मौसमी घटनाए होती है आगे पृत्ष्ण है साथ नमबर के बात करते है राष्टी पर्यारण अभी यांत्री की अनुसंधान संस्था कहां पर है राश्टी पर्या वरण अभी यांत्री की अनुसंधान सनस्थान नागपूर में है एक सेट में की बात करते हैं दमफा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? मिजोरम में सुल्तान पच्छी अभ्यारण किस राज्व में है? सुल्तान पच्छी अभ्यारण हरियाणा में है ठीक है रिसर्ट नमबर देखते हैं 63 फारेस्ट रिसर्च इंसिट्यूट तेहरा दुन में और मैंने एक और बताया था वाइल्ड लाइफ इंसिट्यूट आफ इंडिया भी देहरा दुन में ठीक है वाइल्ड लाइफ इंसिट्यूट आफ इंडिया ठीक भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में ठीक है अगला प्रश्ण जो है विश्व परत्वी दिवस कब मनाया जाता है विश्व परत्वी दिवस 22 अप्रेल ठीक है 67 शर। सवर्व पर्थम स्टूप की परिकलपना प्रस्तुस की थी। इसने चार्ल्स एल टन महीं ए 68 नमबर मरुस्थल में उगने वाले पोधे क्या कहलाते हैं गया उगने वाले पोधे सेरो फाइट आ गहलाते 69 नंबर 69 नंबर बिजली कड़कना तूफानों का आना आंधियों का आना संबंधित है किस मंडल से छोब मंडल से मैंने अभी बताया मौसमी घटना है जितनी सब छोब मंडल ठीक है अगला प्रश्ण देखते हैं विस्व में सरवाधिक लवड़ता पाई जाती है ठीक है तो अंतर राष्ट्रि अमल वर्शा सूचना केंद्र कहां इस्तित है ओसलो में ठीक है इसको ध्यान में रखे एगा इपॉर्टेट प्रश्ण है लवडी म्रदा में उगने वाले पादव को हेलो फाइटा कहते है मरुस्थल में जीरो फाइटा ठीक है उगने वाले पोदवा क अगला प्रश्ण इसमोक सिटी आफ इंडिया किसे कहा जाता है इसमोक सिटी आफ इंडिया को कहा जाता है अगला प्रश्ण वायू मंडल में सबसे अधिक ओजोन कहा पर केंद्रित होती है ठीक है वायू मंडल में 90 प्रतिसत ओजोन समताप मंडल में और 10 प्रतिसत छोब मंडल में ठीक है इसको थोड़ा ध्यान में रखेगा अगला प्रश्ण है इस्टोन कैंसर का प्रमुख कारण माना जाता है इस्टोन कैंसर का सबसे प्रमुख कारण है अमलवर्शा ठीक है वायू मंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाते है अबको पता है नाइट्रोजन ठीक है अगला प्रस्ण में है कौन सी ग्रीन हाउस प्रभा के लिए उत्तर दाई है बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रीन हाउस प्रभा के लिए प्रभाव के इफेक्ट के लिए ठीक है कारबन डाय अकसाइड लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रष्ण वायुद्पनैंवाले यन्त्र किस नाम से जाना जाता है बयरोugen हर की नाम से जाना जाता है की बीटी क्पास है इस प्रकार का करपास एक ट्रांस जैनिक पोधा है ठीक है आपकी यूपिटड के अगला प्रश्न कौन सर्वाधिक उत्पादक प्रस्थित की तंत्र है तो उस्ट कटवंधी वन अगला प्रश्न कौन सा रसायन आम के पकाने में प्रयोग होता है तो आम जो बड़ा हो जाता है तो उसे पकाने के लिए आप करवाइट का प्योग करते हैं केल्सियम करवाइट ठीक है कि 83 कौन सी बीमारी के दूसे जल पीने से होती है के दूसे पीने से रोग होता है वो दूसे जल पीने से होता है कौन दुई बीच पत्त्री पोधा है कि यह आपका यूपिट्टमें आया हुआ पॉस्च्चन है दोजार उन्नीस में सायद सर्सो उन आप्षनों में सर्सो था जो दुवीज पत्री पोधा है ठीक है अगला प्रश्न है पोधे का जल अधिग्रहन किसके द्वारा होता है जल अधिग्रहन जाइलम के द्वारा होता है प्रश्न कौन सा प्रतम साहित स्त्रोत है अगला प्रस्न है वायू मांडल में 90% किन्दो privately टेसं का विस्तार है अकसीजन और नाइट्रोजन अंग़ला प्रlaus्न जो है वायू मंडल की सबसे निचली परत को क्या नाम दिया जाता है ठीक क्या कहा जाता है छोब मंदंग जहांपे ज्यातर मौसमी घटना है होती है अगला प्रशन विटामिन C की कमी से होने वाली बीमारी क्या है इसका अर्वी ठीक है विटामिन C की कमी से होता है नब्बे प्रशन ठीक है असम का प्रसिद्ध एक सिंग वाले गेंडा वाला व अगला प्रश्न जो है कॉन सा अगने चठान का एक उधारण है ठीक है वेसाल्ट अगने चठान का एक उधारण है सिघ धर्म के संस्थापक कौन है सिघ धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जी ठीक है गुरु नानक देव जी अगला प्रश्ण 93 प्रत्वी के वातावरण की किस सतह में ओ जोन परत पाई जाती है देखिए स्ट्रेटो स्फियर यानि समताब मंदल ठीक है इसका इंगलिस भी उपांतरन आपको दे सकते हैं जो मंदल ना देखर इस्ट्रेटो स्पियर इनिसमताब मंदल ठीक है जो हिंदी के नाम करन है उनकी जगाव इंगलिस के नाम भी दे सकते हैं इसको थोड़ा ध्यान में रखेगा अगला प्रश्ण भूकम की तीवृता मापने वाला यंत्र शिश्मुग्राफ अगला प्रश्ण दच्छी गोलाद का सबसे लंबा दिन किस दिन को माना अगला प्रश्ण सत्यार्थ प्रकास के लेखक कौन है ठीक है श्वामिद दयानंद सरस्वती बीहु भारत के किस राज्य का लोक न्रत्य है बीहु आश्याम का लोक न्रत्य के माना जाता है 98 खाद संकला के परस पर क्या कहा जाता है 5 99 कुणेन नामक दवाई फ्राप्त होती है तो कुनेन नाम की दवाई सिनकोना के पौधे से प्राप्त होती है ठीक है सो नमबर वाला देखते है परक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजिनन करते हैं कहलाती है परागरण परागरण ठीक है परागरण ही परागरण ठीक है करता है या पर्या वरन की परिभास है थीक है पर्या वरन की appear के साथ अंताओ क्रिया करने वालों को समल्ष करता थीक है या परिभासा जो है यह र ऑरन शौरण इन्यम 1966 में दी गए थी यह पर्या वरन की है पर सकता है ऐसे कहा है यही जाता है राम देव मिस्र ठीक है अगर सितकी सब्ध का सवरुपरत्म प्रियोग किया ठीक है बहुत इंपॉर्टेंट यह दोनों 102 एक सो पीन नंबर दोनों इंपॉर्टेंट है इसके इलावा जो अन्ने कुश्चिन में यह भी बहुत इंपोर्टेट परस्थित्की सब्द का सरुपत्तम प्रियोग अर्नस्ट हैकल ने किया जिने प्रस्थित्की का प्रता भी कहा जाता है और तंत्र जोड़ा वो टांसले ने जोड़ा ठीक है पर्यावरण का भौतिक संगठक नहीं है पर्यावरण के अगला प्रश्ण जो है पर्यावरण एवं वन मंत्र अले का स्रजन कब किया गया 1985 में तब हमारे वर्तात कालिक जो प्रधान मंत्री थे राजियू गांधी जी थे ठीक है अगला प्रश्ण जो है वन जियू सरच्छन अधनियम 1972 इसके साशन काल में प्रारम किया गया थे तो उस समय भर्ती प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी जी थे ठीक है आदि मानों की भोतिक पर्यावरण की कार्यात्मक्ता को में भूमका किस प्रकार की थी यानिकि आदि मानों यानिकि पुराने समय का जो मानों था वो भोतिक पर्यावरण में उसकी कार्यात्मक्ता इनि कार्य करने की भूमका किस प्रकार सी पाता दाता मानों के रूप में ठीक है कि 110 नमबर मनुस्त के लिए सरवादिक कारिश्चम तापमान ठीक है यानि कारिख करने के लिए सच्चम तापमान किस प्रकार कौन सा है 25 डिग्री सेल्सियस का है 111 नमबर ओन इसतर के चल्ण का पता लगाने वाले सरवपर्थम कौन थे जोशेफ प्रमेंड कि ओनग शानिम तरके चल्ण का पता लगाने वाले सरफ परतम थे जो से पॉर में 112 नंबर दच्छिडपूर्वी संयुक्त राज अमेरिका का नरक किस नदी को कहा जाता है ठीक है दच्छिडपूर्वी संयुक्त राज अमेरिका की नरक एनेसी नदी को कहा जाता है ठीक है अगला प्रस्वन दामोदर नदी कहां से निकलती है, छोटा नागबुर पठार से निकलती है और यसे बंगाल का सोग कहा है, ठीक है, प्रिश्ण नमबर 114, कौन सी विवस्था प्राकर्तिक नियमों से संचालित नहीं होती, ठीक है, प्राकर्तिक नियमों से संचालित नहीं होती, मानो-प्रेरित परस्थित की तंत्र प्राकृतिक नियमों से संचालित नहीं होता है जो आप तलाब बनाते हैं एक्वेरियम जो होता है जो प्रस्तित की तंतर के अंदर आते हैं जीवों के प्रस्तित की कारकों का योग पर्यावरण है यह कथन जो है यह कथन ए फिटिंग का है अगला प्रस्तित जो है सतत वा इस्थाई विकास किस प्रकार की अवधाना से संबंध रखता है सतत व इस्थाई विकास नव नियतवादी अवधाना से संबंध रखता है पर्यावरण एक अविभाज समिष्ट है जिसकी रचना होती है भौतिक जेविक एवम सांस्कृतिक तत्तो वाले परस्पिक क्रियासिल तंतरों से ठीक है अच्छा अपका एक तरसे पॉइंट है ठीक इसको जुरून नोट करने कोशिश कीजिएगा रियो ट्वंटी गोजणा पत्र का सीर्षक क्या था इसे हम लोग प्रत्वी सम्मेलन भी कहते हैं अगला देखते हैं प्रत्वी सम्मेलन प्लस पांच अयुजित किया गया था देखे जो 1992 में पहला प्रत्वी सम्मेलन था उसमें 5 प्लस कर दीजे तो 1997 में इस प्रत्वी सम्मेलन प्लस 5 को क्योटो प्रोटोकाल भी कहते हैं ठीक है चाहे प्रत्वी सम्मेलन 5 कहे कॉश्चन है कौन सा सतत्विकास लच्च भारत में 2030 तक सभी के लिए पानी की उपलब्धता और इसके इस्थाही प्रबंद को लच्चित करेगा SDG 6 यानि की सतत्विकास लच्च भी जो सभ जल और सभ श्चता कैंतर गत सभी को सभी को स्भी पानी उपलब्ध सभ सभी को अपलब्द कराएंगा है मानव गतविदियों से पर्यावर्तित पर्यावरन कहलाता है मानव की गतविदियों से जो पर्यावर्तित होता है उससे कहते हैं एंत्रोजेनिक पर्यावरन ठीक है अगला प्रेशन जो है सामानेता पर्यावर्न को नीमन प्रकार से वर्गित किया जाता है हाथ थीच है कौना सवेव्र जील के लिए तेज़ी से व्रद्धि करता है यह इसे जलस्वच्छ करने का प्राकृतिक सद्धन भी कहा जाता है 124 नमबर कवक और सेवाल में कैसा संबंद है कवक और सेवाल के बीच सहजीवी संबंद है कवक और सेवाल के बीच पुरी को लाइकेन भी कहते है इसको थोड़ा समझने कोशिश कीजिएगा 125 नमबर वन के पेड़ो की छालो पर उगे होते हैं और निकलते हैं कौन होते हैं लाइकेन ठीक है अगला प्रशन घास इस्थली परितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसा होता है जो घास इस्थली परितंत्र होता है उसमें पिरामिड कैसा होता है सीधा होता है ठीक है, पिरामिट सिधा होता है, यह प्रस्ने बहुत important है, प्रितंत्र में उर्जा का पिरामिट कैसा होता है, यह भी सिधा होता है। जीव भार का पिरामिट उल्टा होता है अगला प्रश्ण है खाद जाल में उर्जा का प्रवाह होता है एक दिसी एक दिसा में एक दिसात्मक ठीक है खाद जाल का प्रवाह होता है इसे खाद स्रंखला भी आप कह सकते हैं कि 2001 से 2011 के मत्धवारत में भारत में जो 10 की कि व्रत्ण व्रद्रीयीवा प्रतिस्थत्य कि आगला пять प्रश्मन जो है प्रक्यति के संदूलन को बनाए रखने के लिए प्रतिवी के कितने प्रतिस्थ भाग पर बहुना आवश्यक है यह प्रतवी के 33 परसेंट भाग पर बहुना आवश्यक रहा सकते हैं तया की स्थोप तो करणाटक राज्य में इस्थी थे लेकिन तितलियों के लिए कौन सा सरच्छण राष्टी पार्क है तो बनेर घाट राष्टी पार्क ठीक है इसको याद रखेगा अगला प्रश्ण है सरवाधिक कोईला उतपादन किस देश में हैं सरवाधिक चीन में ठीक है अगला प्रश्ण काला सोना या फित्तरल सोना किसे कहा जाता है पेट्रोलियम को कहा जाता है किसे कृतिम उन कहा जाता है कृतिम उन कहा जाता है हमारी आकास गंगा जो है उसका आकार कैसा है तो सर्पिल ठीक है सर्पिल ठीक है भीम संग का संबंध किस से है किस राज से है करनाटक ठीक है अगला प्रशन जो है पाचन प्रक्रिया के विश्य में किसने खोज की थी ठीक है पाचन प्रक्रिया की कोज किसने की थी विलियम बोमेंट ठीक है विलियम बोमेंट अगला प्रशन जो है मस्रूम किसका उधारण ह है मसरूम एक तरह का कवक होता है ठीक है कवक का उधारण है ठीक है अगला प्रश्न जिम कार्बेट राष्टी उध्यान किस वर्स इस्थापित किया गया तो 1934 में इसका नाम भी बदला गया है साइद राम गंगा राष्टी उध्यान के करने की मंजूरी मिली है ठीक है तो उसे देखते हैं एक मार्क जो क्रसी उत्पाद की गुडवत्ता के लिए जारी किया जाता है यह एक्ट किस वर्स जारी किया गया 1937 में एक मार्क जारी किया गया ठीक है यह जो एक था ठीक है अगला प्रश्न है किसे जेविक मरुस्थल की संग्या प्रदान की गई है दाम अगला two men 100 accompエllani सब्सुमेलन सभू सभू आयुजित किया गया था प्रथम वी सबान सब्सुमेलन पीटर सबर्ग में ठीक है अगला प्रश्न भारत में भारत का प्रथम जैविक राज्य कौन सा है सिक्क्यम सिक्क्यम है भारत का पहला प्रथम fiance अगला प्रश्ण वाले प्रमक रोग प्लेग इटनेस निमोनिया ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट है इसमें पूछ लिया जाएगा प्लेग जो है रोगों किस के दौरा होता है जीवानों के दौरा होता है अगला प्रसंद देखते हैं 140 नंबर वड़ा अंधता में किस रंग की पहचान नही हो पाती है लाल और हरा रंग जो होता है वह बढ़ना अंधता में इन दो रंगों की पहचान नहीं हो पाती है अगला प्रस्म जो है 1945 में कैबनेट मिस्टन में मुस्लिम लीग के सदस्ते या जोगेंदरनाथ मंडल ठीक है जो मुस्लिम लीग के सदस्ते इसको याद ठीक है 150 नंबर 150 दा रिवर्स आफ इंपेरिमल इंपीरियल की संग्या प्रदान की जाती है किसे कि दा रिवर्स आफ इंपेरियल यह संख्या विलूप्त नदी ठीक है तो प्रदान की जाती है अगला प्रशण है वरून-ग्रहा की कोज किस ने की थी तो वरून-ग्रहा की कोज जिहां गालेने ठीक है अगला प्रशन है हिमालय च्षेत्र हाट-पॉर्ट का कितना बहरत में पाया जाता है हिमाले का छेत्र जो होट पर होट होट इस प्रतों है कर दो पर्सेंट पर्सेंट है पश्चमी घाट है और अध मुझा न शूंडा लेंड1.28 पर्सेंट है इस प्रकार सबसे ज्यादा हाट-वप्रस्थषट भारत में पश्चमी गाट का है जो चौश्च दसम्नौट परतस्थ सबसे कम सुनदा लेंड का है 1.8 ठीक है अगला प्रस्थषट क देखते हैं किसी भी पर देत्प।की Сर्वोच पोशण प्राप्त करता कहलाते हैं ठीक सर्वोच पोसर अब घटक ठीक अब घटक कि इसे याद रहें के बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है कि 155 नंबर प्रकास उर्जा का कि मात्रा कितना प्रचत भाग हरे पेड़ पोद्धे द्वारा संचीत रसानिक उर्जा में प्रवर्तित किया जाता है कितने प्रचत भाग ठीक है प्रकास उर्जा का हरे पेड़ पोद्धे रसानिक उर्जा में प्रवर्त करते हैं तो एक से पांच प्रचत अगला प्रश्ण है भारती समविधान में समाजवादी पंथन दिन बेच और अखंडता सब्द जोड़ा गया तो यह 42 समविधान संसोधन में इसे समवर्ती सूची में डाल दिया गया ठीक है यह बहुत इंप्रटेंट है और 42 समविधान संसोधन को एक हम कह सकते हैं कि छोटा समविधान मीनी समविधान भी कहा जाता है अगला प्रशन है जम्बुदीब का जजंख्या के अधार पर परतम इस्थान है जम्बुदीब कहते हैं एसिया को जजंख्या और छेतरफल दोनों में पहला इस्थान है अगला देखते हैं टुंड्रा बायों में पाये जाने वाले जीव कौन-कौन से रेडियार है सील है मचली है अगला प्रश्ण भारत की पहली रेल कब चली थी भारत की पहली रेल अगर बहली रेल की बात करते हैं तो 1851 में माल-गाड़ी जुरूडकी से चली थी और यात्री वाली जा कहें तो मुंबाई से ठाड़े 1853 में मैं दीपी टी वैक्सीन के लिए कि लिए कि आ देक्गे कि देखें डीपीटी दिकोर कालिखासी और डिटनेस के लिए ठीक है तो फॉर मुक्षपात थक्षायगemen भिलाई इसपात सहें चट्थिसगर में है राउर केयला उडीसटा मैं है दुर्गापुर इसपात इंद्र इपक्ष्चि बंगल में हॉरि स्याई यह स्टील का अब सबस्तिती एक थे करन नंठक मैं तो थोड़ा भिएंक बहुत सर्भी की वज़े से होता है अगला प्रसन को सु कौन को सी कारबन डायाक्साइड और चल्वास तिमू Приुवग्राइक्साइड ठीक है अगला प्राशन डेखते हैं नाल pro जन्क्राइड काझसाइड ठीक है नाकोजन की कमच से नेमोनिया रोग होता है ठीक है ये भी आप से एसो टू ठीक है जल्वाप से क्रिया करेंगे तो सल्प्यूर्यूक एसिड बनाता है जल्वाप से क्रिया करेंगा तो एच नो थी बनाएगा यह दोनों अमले वर्षा के लिए उत्तरदाई रहते हैं अगला प्रसंद देखते हैं ग्रीन ग्लोल्ड करांती का संबंध ग्रीन ग्लोल्ड करांती का संबंध है चाय उत्तपादन से ठीक है वाइट गोल्ड करांती का संबंध का पास उत्तपादन से ठीक है जो गोल्ड करके आता है ना यह काफी कन्फूजन में डालता है ग्रीन गोल्ड चाय उत्त हानिकारक किरण है ठीक है पराबैगनी किरणों में अल्ट्रा वाइलेट किरण जो होती है सी वह बहुत आनिकारक है ठीक है और जोन परत द्वारा सरवाधिक अफसोसित की जाने वेली किरण है यूवी सी है अल्ट्रा वाइलेट किरण जो है सी ठीक है कि दोनों पराबैगनी कि सबसे हानिकारक भी ओ जो हैं पुरत के द्वारा सबसे अधा अवसोसित की जाने वेली भी किरड ल्टर वाइलेट वेवस सी है ठीक है अगला प्रशन देखते हैं यदि दुरकर्टना इस्थल पर रक्त की जाच की सुविधा ना हो तो किस समू का बलड चड़ाना चाहिए ठीक है और रक्त समू की खोज क्लार्क लेंडिस्थीनर ने की थी और सर्व ग्राही जो जातर जो ग्रह करते हैं वो ग्रह कर सकते हैं कुन कौन सा एबी उस देने वाला जो ग्रूप होता है वो होता है ठीक है तो इसमें कुछ मानक है आप देख लीजे और द्योगिक छेत्र है अगर तो इसके साब से 75 से 75 डेसिबल इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा वेपारिक छेत्र है तो 45 से 55 डेसिबल वेपारिक छेत्र है तो 45 से 55 डेसिबल और सांथ चेत्र है तो 40 से 50 डेसिबल ठीक है भारत में सामान्य ध्वनी मानक जो है वो 45 से 60 डेसिबल का है वो साहट के लिए ध्वनी का जो ध्वनी है उसका मानक जो रहता है वो 20 डेसिबल रह देखते हैं नंडा देवी चोटी प्रसिद्थ के लिए ठीक है नंदा देवी राष्ची विभिन प्रजातियों के लिए फूलो की गाटी उत्राकन को कहा जाता है ठीक गर हो भूमद रेखा 0 degree पर है करकों मकर रेखा साड़े 30 degree उत्तरवा दच्छड़ी में इस्तित है और अकार्टिक वरत और अंटार्टिक वरत इसको थोड़ा ध्यान में रखेगा यह मैंने पॉइंट के रूम में आपको दिया है राइट लवली हुड पुरुसकार बंदना सीवा को कब प्रदान किया गया था ठीक है यह 1993 में प्रदान किया था कोक वन 1995 में बर्लिन जर्मनी में हुआ था इसे हम लोग जलवाई परिव प्रदूषण का प्राकरतिक सूचक ठीक है अगला प्रशन है 178 ग्रीन मफलर ध्वनि प्रदूषण के लिए कहा जाता है जैसे रेलवे स्टेशन पर आप देखे होंगे रेलवे स्टेशन होता है ठीक है और सड़कों के किनारे पेड़ों लगे होते हैं उन्हें ग्रीन अगला जो प्रशन है कौन प्राकरतिक मनस्पति मरुस्थली प्रदेशों में पाई जाती है तो केक्टस जो होता है वो मरुस्थली पौधा है जो मरुस्थल में पाई जाता है मिए प्रश्ण जुमांग मालों कहां पाया जैता है जुमांग मालों जो होता है उसे पांडा भी यह गर जैसे पांडा का नाम है कि फूल्द जा ऊथा है अगर्ण इस के फ्रतीक गें ठीक है प्रतीक भी है ठीक है अगला प्रशन जो है लोवर लेक अपर लेक कहा पर पाय जाते हैं भोपाल में जिसे जीलो का सहर भी कहा जाता है ठीक है जीलो का सहर भोपाल लोवर लेक अपर लेक ठीक है अगला प्रशन है जे ट्रोफा के बीच से सामानिता कितने परसत तेल निकाला जाता है ठीक है 25 से 30 परसंट बायो डीजल के निर्माण में काम आता है ठीक है जिसे रतन जियोत भी कहते हैं जे ट्रॉप को ठीक है जे ट्रॉफा को ठीक है अगला प्रश्ण जो है जब एक जीव लाव लेता है बगेर दूसरे जीव को नुकसान पहुचाए तो वह कहा जाता है ठीक है जब एक जीव लाव लेता है बगेर दूसरे जीव को नुकसान पहुचाए इससे कहा जाता है सह जीवी ठीक है अगला प्रश्ण है प्लेग से मानो का कौन सा अंग मुख प्रभावित होता है ठीक है प्लेग से फेपड़ा और प्लेग जो है न ये जिवारों के द्वारा रोग होता है ठीक है अग arts ने रीठा पादब का मैं कर उत्पाद होता है जो साबून का विस्थापन है रीठा का कि सारद्छर के लिए किया जाता है कि रीठा रीठा का प्योग के लिए की अगला प्रास्शन है इन्सुलीन के रुषाइनिक प्रक्रत क्या है स्लीन के प्रोटीन है अगला प्रशन रूप से सुष्क मिट्टी कि क्या विसेस्ता है मिट्टी में लवड सांदर्ता अधिक होती है यही सुस्क मिट्टी की विसेस्ता है लवड सांदर्ता अधिक होती है सुस्क मिट्टी में अगला प्रश्ण जो है भारत में क्रिसी को प्रभवित करने वाल्या मौसम का सबसे महात्व पूरूर कारक है वर्षा दिया होगा वर्ष्टी दिया होगा ये दोनों एक होते हैं ठीक है वर्ष्टी वर्षा क्रिस्ट को प्रभावित करने वाले मुख्य होते हैं अगर वर्चना हो ना तो आप फसल लगाएंगे सबसूख जाएगी तापमान का भी प्रभाव रहता है लेकिन नहीं लेकिन मुख्य रूप से वर्षा का प्रभाव रहता है ठीक है सबसे विनासकारी तरंग मानी जाती है जो इसे भूतली प्रत्वी के उपर भी कहता है ठीक है भूतली तरंग भी कहा जाता है इसे ठीक है अगला 190 ज्वाला मुखिया दिया है और उसका इस्थान दिया है मैंने कहा था कटोपैक्सी आधका है उस एक्वडॉर में भी अधका है ठीक है कि मोनालोव हवाई दीप परिस्थित जालम की मौंट एटना इटली एटना में टा है ओटली में भी टा है ठीक है आगे दिया है इस्ट्रांबेली बोली जो अलमकी है वो बुमादिसागर में वह ठीक है तो यह थोड़े महातपूर्ण जो अलमकी थे और उस्थान इस देश में है नील नदी निकलती है, कहा से निकलती है, विक्टोरिया जील से, नील नदी को किस महादीब के लिए वर्दान कहा जाता है, तो अफरीका महादीब के लिए, ठीक है, अगला प्रश्ण है, भारत की या नदी करकर एखा को दो बार कारती है, भारत की कौन सी नदी है, माही नद है भाकणा नागलबान के लिए ट्रिक कोंसी है जिसरे भाकणा नागल में भाले लेते हैं वर सatलज नेदी का सा रिए भास थीक है शो । बहुत आसान से हो जाए एक बर जब फीड हो गया ना कोश्चन आएगा आराम से कल लेंगे अगला प्रश्ण जो है हिमाचल परदेश में किस नदी को चंद्रभभा कहते हैं अगला प्रश्ण है एक सो पंचानवे गौरी गंगा के नाम से जाने जाने वाली नदी गौरी गंगा शार्दा नदी ठीक पर बंगाल कि खाड़ी में ठीक है पलार नदी हमाले से निखलने वाली नदिया है धी Soup नधियो के बारे में मैंने बताय हुआ है अगला जो है चिलका ज Tokyo racist किस राज में ूरिस समें कि चिलका जुड़ हूड आँ समझेंने चासल को ब्यूमम लियुंट पूर्वत्तर भारत की सबसे बड़ी जील लोग टक कहां पर है लोग टक मड़ी पूर ठीक है टक मड़ी टक मड़ी ठीक है फूरा ट्रिक वाइस इसे अपने आप किस मरदा को श्टकदवन दिय चरनो जम मरदा भी कहा जाता है काली मरदा को मुपक्न मुर्दा है ठीक है काली मुर्दा रेगूर मदा जिसे चर्णो जम मुर्दा भी कहते हैं अगला प्रश्न है जो 200 नंबर का है हम लोग ने 200 किया है भारत की पहली वन्नित 384 में अगर देखते हैं वनों का विस्तार किस प्रकार से वनों का विस्तार होना चाहिए अगर है तो उस देश में 33% वनुका विस्तार है उसके च्छेत्र मैं और 50 5% और अगर मैंदानी च्छेत्रDe हैं यहां पर 20- 25 वनुका विस्तार होना चाहिए अनव्रस्ट प्रस्था लिए अगला प्रस्था जो है फोना आफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी फोना आफ इंडिया अहीं कि भार्ति प्राणी विज्ञान सरवेच्छन संस्थान 1916 में थिक इसे फोना आफ इंडिया भी कहते है ठीक है कवक है कवक के अधियन माइकोलॉजी में कहा जाते किया जाता है मेलोफाइटा का है कवक के अंदर यस्ट पनिसलीन भी आते हैं पनिसलीन से अलेगजंडर के द्वारा पनिसली जो है वेक्सिन बनाई गई थी अगला प्रस्ण जो है कौन सा एक सत्य फल नहीं है तिक सत्य फल कौन कौन से नहीं है या सकते जूटा फल कह सकते हैं तो सेब इस ट्रौबेरी तो सेतूत ठीक है इन्हें याद रखेंगे इन्हें सत्य फल में नहीं गिना जाताया, गहां जूटा फल जाताया है अगला देखते हैं helleos gas कौन कौन सी है तो कुलोरो फिरो कह बन O전에 остр्ण कहते हैं अगला प्रस्णी देखते हैं नय ट्रोज़न इस्तरी जर एक कौन भाग नहीं लेता है यिस्ट भाग नहीं है जिवान का भाग लेते हैं अगला प्रश्ण है मुख के रूप से जिवान भाग लेते हैं आगे देखते हैं नाइट्रोजिनी करण ठीक है तो नाइट्रोजन पौधे जो है योगिक के रूप में ग्रहण करते हैं और कौन-कौन से हैं नाइट्रेट के रूप में नोटू नाइट्रोजन इस्थरी करन के लिए साइणो बेक्टेरियम होता है जेसे सोपौसी भी कह सकते हैं लोग और जीवार ठीक है साइणो बेक्टेरियम जैसे नीरहृत सेवाल नोश्टक अनावीन ठीक है और जीवार में राइजोबियम, केस्टर इस्ट्रेडियम और तो नाइट्रोजन इस्त्री करण के लिए डालों की जड़ों में ठीक है कि आगे देखते हैं कि विश्व मौसम विज्ञान संगटन का मुख्याले कहां है कहां है जनेवा में ठीक है जनेवा में अगला प्रस्ण जो है भारण की सबसे बड़ी लैगून जील है चिलका जील जो उड़ीसा में है जिसे सबसे बड़ी खारे पानी की तटी जील भी कहते है ठीक है सबसे बड़ी लेगून जील भी है ठीक है चिल का चील ऊड़ या फिर आपके सकते चड़िया ऊड़ ठीक है आगे देखते हैं सांबर जील सबसे बड़ी अंतह इस्तलिय खारे पानी की जील है ठीक है उलर जील जो जम्मू कस्वीर में है इसे ताजे पानी की सबसे बड़ी जिल कहते है ठीक है अगला प्राशन जो है जल सरच्छ्ण एवं प्रदूसर्ण यद्स अधिनियम कब पारित हुआ तो जल के संबन्द में जो अधिनियम था यह उन्नी सो चौहत्र में में पारित हुआ अधिका ुएन ए पी का मुख्याल है नयरोभी केनया इसके द्वारा दिया जाने वला प्राइज ग्लोबल पांचा ठीक है यानि स्टाक होम जो हो था उसी के अंतरगत इसकी स्थापना की गई थी यूएन इपी की तो यूएन इपी की द्वारत प्रुसकार दिया जते है ग्लोबल फाइफ एंटर जो पर्यागार से जुड़ा हुआ एक प्रुसकार है ठीक है अगला प्रशन है उत्ता प्रदेश का स की इसके उलबा प्रशन जो है एक वन की प्रात्मिक आफ शिकता होती है ठीक है किसे कीं आधर यहां पर कि यहां व्रच होना जажरूरी होता है वन के लिए कई प्रकार के व्रात्म अलग-लग सो तो काफी जादा अच्छा रहता है कि अगला प्रस्वम का निर्माण किसके द अगे देखते हैं बीज अंकुरण या बीज अंकुरण के लिए आवस्यक जो हैं वो कौन से हैं सबसे पहले बीज अंकुरण के लिए जल आधरता तापमान वायू चारों मुखे रूप से जरूरी होते हैं ठीक बीज अंकुरण के लिए अगला देखते हैं कौन सा ब्लेक माउनटेंड या फिर भृंसोत्त परवत का उधारण है ठीक है? साल्ट रेंज ठीक है उल्ट हो रेंज्ट है तृऔ कैसे इसका जो इस्थान अगर आपको पता है ठीक है? अगला प्रसंद जो है दूसर या पाड जाल मर्दा किस छेत्र में पाई जाती है जिसे पथरीली मिट्टी भी कहते है तो यह टेगा छेत्र सितोष्ट छेत्र में पाई जाती है इसमें जो संक्वाकार व्रच्छ जो होते हैं सितोष्ट छेत्र में और जिसे बोरियाल वन है किस चेत्र से माए सबसे एrimin सतत विकास का सब्भ लिकास विकास का थावि कह सकते हैं इसके लवक्रस उर्जा नहीं करने उर्जस सबसे है लेकिन स्वास्त से इसका संबंध तिकाऊ यानिकि स्वास्त से संबंधित अगला प्रश्ण है जेव मंडल आरचित छेत्र के किस भाग में सोध एवं प्रसिच्छन का कारी संपन्न किया जाता है जेव मंडल आरचित छेतर के किस भाग में सोध एवं प्रसिच्छन कारी संपन किया जाता है अगला देखते हैं grown अगला प्रश्ण है पैल कि यह तीनों जो राज हैं एक दूसरे से सटे हो गए है अगला प्रशन है कैलास संखाल किस नाम से जाने जाते हैं ठीक है कैलास संखाल टाइगर मेन आफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं यानि कि टाइगर आफ मेन आफ इंडिया किसे कहा जाता है तो कैलास संखाल आगे रखते हैं हिम ते दुआ को संकट ग्रस्त सेड़ी में कब घोसित किया गया था ठीक है तो 1972 में और हिम चीता परियोजना 1987 में लाई गई थी जूम खेती पर रोग लगाने वाला अधिनियम कब आया था तो 1976 में आया था ठीक है वर्तमान समय में भारत में कुल वनों का आकार क 2019 की रिपोर्ट के अंसार भारत में 24.56 ठीक है इसके लावा देखते हैं IUCN 1948 में गटित हुआ और इसका जो मुख्याला है वा ग्लेंड में है और WFF 1961 में गटित हुआ तो इसका मुख्याला भी ग्लेंड में है ठीक है और ग्लेंड स्विजर लेंड में इसको थोड़ा अब सीशा की वज़े से एनेमिया होता है आयोडین की कमी से घेंगारोड होता है केडियम की वज़े से इटाइटाइरो होता है और ऑरसेडी की वज़े से तुचा का कैंसर होता है यह बहुत इंपोर्टन है यूपिटिर की एकसाम के लिए उन पर थोड़ा ध्यान से समझ दे की ने कोशिस किजीएगा आगे देखते हैं सामयकित कीट प्रबंदन राष्टी उध्यान कहां पर हैं नई दिल्ली में तीक है अग्ला देखते हैं नैनो यूरिया कि को कहां पर है यह नैनो यूरिया जो है इत तो से शंबनती थे इन्होने नेनो आगे देखते हैं देश की पर्थम नदी जील जोड़ो परियोजना केनबेतवा नदी लिंक के रूपे कपरारंब हुई है प्रसेंटेर के प्रसंद देखते हैं देश के 98% सोना का उत्पादन किस राजय में होता है है किये पुलार करनाटक भारत में 98 परदसत सोना को उत्वाद करनाटक इसके इलावा देखते हैं अगला भारत में राष्टी ताप विद्धुत निगम की स्थापना कब की गई येखे 1975 में की गई थी राष्टी जिसे एंटी-पी सीवी कहते हैं राष्टी ताप विद्धुत अगे देखते हैं मेक इंडिया प्रोग्राम प्रारंब किया गया था तो यह 24 सेतंबर 2014 में ठीक है अगला प्रशन है पुरवांचल एक्सप्रेस क्वे की कुल लंबाई है जो लखनाव से गाजीपूर के बीच में है इसकी जो लंबाई है वो 341 किलोमेटर की है भारत में वा की नसल है देवनी गाई की देशी नसल है ठीक है अगला प्रशन है मौसम के देश्टी कोड से उस्ट कटवंदी प्रदेश का प्रमुकलत चणाए ठीक है उस्ट कटवंदी देखे वर्स भर गर्मी रहना ठीक है वर्सा दैनिक वर्सा ठीक है यह भी छेत्र रहता है वर्सा किया जाता है यह क्रत के द्वारा ठीक है अगला प्रशन एक इस्तर से दूसरे इस्तर पर उर्जा को कितना हास होता है ठीक है एक इस्तर से दूसरे इस्तर को यह लिंड मैं ने 1942 में बताया थे कि एक इस्तर से दूसरे इस्तर में उर्जा का हास कितना होता है हास 10% हास 90% होता अगला वायू मंदल में सबसे ठंडी परत को कहते हैं मध्यमंदल हो यहीं पर मंदल में होता है अगला प्रश्ण जो है किसी नदी के पुर्दूसन इस्थर की माप की जाती है BOD यानि बायो केमिकल आक्सीजन डिमांड ठीक है एक दूसरा होता है बायो लॉजिकल आक्सीजन डिमांड ठीक है BOD 5 का मतलब होता है कि प्रते एक पास दिन में जाच करना है ठीक है अगला प्रश्ण है सुस्क बर्फ इसे कहते हैं सुस्क बर्फ कही जाती है कारबंड़ आक्साइड को अगला प्रश्ण जो है 246 मर्दा की धान की पैदावार बढ़ने के लिए मुक्त जिवी जिवाड कौन सा है ठीक है तो एना बीना एजोला ठीक है एना बीना एजोला जो है वो धान की पैदावार बढ़ने के लिए एक मुक्त जिवी है जिवी जिवाड है ठीक है अगला प्रशन देखते हैं मूल ग्रंतियाया यानी रूट नूडल्स पाई जाती हैं किस में पाई जाती है तो कुछ लेग्मीनस पाध्पवों में ओऔर कुछ अन्य पाधों में त्थीक है अगे देखते है नाइट्रोजन उग्वी करण में कौन सी फसल सहाजक है कौन सी फसल सहाजक है तो वह है फली ठीक है जो की लोगी मीने पौधे का एक उधारण है ठीक है अगला देखते हैं 149 नंबर जिवाड़ों को पौधा माना जाता है क्योंकि इनमें कठोर कोस्का बित होती है यह कोस्का बित पाई जाती है ठीक है जिवाड़ों में कोस्का बित कवक की कोस्का बित को काईटीन कहते हैं सेवाल की कोस्का बित को पिच्चिन कहते हैं और जिवाड़ों की कोस्का बित जो ह पचाज नमबर का कोश्चन था एक गोल जीवार को कहलता है ठीक है यह आपके डेर सो कोश्चन थे जो मैंने आपको कराए अप इन ही के द्वारा त्यार करिएगा ठीक है पढ़ लिजिए एक बार तेक लिजिए आपको जदर जदर कोश्चन आपके कवर किये हो जाएंगे ठ आपके पर अच्छा तरीके से आपको कोश्चिस करें ठीक है वीडियो कैसा लगा जो कमेंट के मादें से बताईएगा जय हिंद जय भारत